नमिश्कार दोस्तों मैं हूँ महिंदर दोग में मोटिविशन स्पीकर और लाइब कोच और हम शेयर मार्केट की इस जर्नी में आ चुके हैं वीडियो नमबर टू में मतलब हमारी आज क्लास नमबर टू है आशा करता हूँ कि आपने पहला वाला जो क्लास है वो देख लिया क्या सीखने वाले हैं सपोर्ट और सेंस को कैसे ड्रॉ करना है जो लोग नए हे वो लोग तो सीखेंगे ही्लेकिन जो लोग पुराने होसे ने आता है वो लोग भी सप्क मेशा होता है कि हमको लगता हैं को साब कुछ आता है और हम पुरानी चीज़े भूलते चाते हैं, ठीक है, तो आपको हमेशा नई चीज़ और पुरानी चीज़ को भी सीखते रहना है, हम फिरुवात करते हैं, उससे पहले देखे, फिर से वही बात, जो आपको हमेशा यह दखना है, हमारी जो community है, उसका नाम है Among Trader, है ना, एक स सन्यासी की तरह हमको ट्रेडर बनना है, क्यों? क्योंकि हमने जाना था पहले एपिसोड में, वो काम होते हैं, एक दमशान्द होते हैं, patience होता है उनके पास, greedy नहीं होते हैं, और सबसे बड़ी चीज़ सभी का सम्मान करते हैं, ego नहीं होता है, है ना, यह सब चीज़े काम म में आएगी, हर एक शब्द काम में आएगा, तो हमारी कम्यूनिटी का नाम है, मौंक ट्रेडर, और हम ट्रेड करेंगे, लाइकर मौंक, ठीक है, और एक चीज़ बता दू मैं, कि डिस्रिप्शन में लिंक है, हमारे टेलिग्राम चैनल का, जो कि हमने नया क्रिएट किया है आप उसको जोईन कर लिजे, ताकि बैक टू बैक जितने भी वीडियो आएंगे, सिरीज में, क्लास नमर एक, दो, तीन, चार, पांच, पचास, साथ, जितनी भी क्लासे साएंगी, वो बैक टू बैक आपको वही मिल जाएंगी, और जितने भी होमवर्क रहेंगे, वो भी आपको वही मिल जाएंगे, ताकि आपकी प्रैक्टेस भी होती रहेंगी, ठीक है, ये बात याद रखेगा, साथी में जिसके पास अभी तक डीमेट अकाउंट नहीं है, एक फ्री डीमेट अकाउंट का लिंक है, डिस्क्रिप्शन में, आपको यही खुलवाना है, तो वह चीज बारी की से सिखाते जाओंगा, ठीक है, सबसे पहले आपको जानना होगा इन दो शब्दों के बारे में, चार्ट और कैंडल स्टिक, ये जो सपोर्ट और रजिस्टेंस मैंने कहा है ना अभी, ये कहीं हमको ड्रॉ करना है, तो कहीं हम कहां ड्रॉ करेंगे, तो वो ड करेंगे, लाइन के थ्रू, सपोर्ट रजिस्टेंस, ठीक है, एकदम सिंपल ही, मैंने भहुत आसानी से समझाए, आपको फिर से बता देता हूं, कि सपोर्ट रेजिस्टेंस कहां बनेंगे, वो बनेंगे चार्ट पर, एक चार्ट होगा, वो हमको देखना पड़ेगा, तो उसी पर हमको कीचना है, सपोर्ट रेजिस्टेंस, ठीक है, सिंपल सी चीज़ है, तो चार्ट क्या होते है, एक चार्ट किसी भी समयावधी में किसी असेट की कीमत की गतिविदी को दर्शाती है, बहुत सिंपल कर देता हूं, कि भाया, जैसे माल लीजिए, रिलाइन्स के शेयर को 10 साल हो गया, तो 10 साल में हर एक दिन उसने क्या किया है, यह आपको कैसे पता चलेगा, कि किस दिन ऊपर गया था, किस दिन नीचे गया था, किस दिन भाव बढ़ा था, किस दिन भाव कम हुआ था, यह कहां पता चलेगा, इस सारी की सारी चीज़े दिखेंगी, यह पूरा का पूरा market किस चीज से चल रहा है, किस force से चल रहा है, demand के और supply के, जब लोगों को लगता है कि नहीं यार, यह stock या यह चीज तो अच्छी है, इसको खरीद लेना चाहिए, तो मतलब demand बढ़ गई, और जब किसी वेक्ति को लगता है, या किसी group of people को लगता है, कि यार, अब इसकी value तो कम हो गई है, इसको बेज देना चाहिए, तो उसकी demand कम हो गई है, बतलब वो supply zone में आ गया है, तो इससे चलता है, यह भी हमें कौन बताता है, चार्ट बता देगा, अतीत बताना और भविश्य की भविश्यवारी करने में मदद करता है, मतलब पास त वो यही बताएगा technical analysis, जो मैंने आपको पहले कहा था, fundamental वो भी बताता है, तेकिन technical सबसे पहले बता देगा, तो चार्ट क्या हो गया, आपको समझ में आ गया, भी चार्ट दिखाओंगा भी, अब आपको सीखना है कि candlestick क्या होते हैं, देखिए, एक candlestick chart, जिसे जापानी candlestick chart भी कहा जाता है, 18 अताबदी में एक जापानी चावल व्यापारी की दोरा विक्सित किया गया था, यह उसकी definition होगी कि कि किसने कहा से आया है यह, candlestick कहा से आया है, जापान से आया है, ठीक है, candlestick क्या होते हैं, आम तोर पर एक निश्यत समय सीमा पर मूलिय में उतार या चड़ाओ को दिखाते हैं, अभी मैं candle दिखाओंगा आपको, जो लोग नए हैं उनको समझ में आ जाएगा, जो पुरान हैं उनको पहले से पता होगा, तो एक candle क्या करता है, कि एक particular time में, है न माली जी हम दिन की candle देखेंगे, तो एक दिन में, उस दिन में क्या हुआ ह ये सारी चीज़े हमको candle stick से पता चलती है, चार्ट क्या होता है, सारी candle stick मिला के क्या कर रही है, उस दिन में, उस महिने में, उस सब्ता में, उस साल में, वो दिखाएगा चार्ट के अंदर एक साथ, और एक particular candle stick क्या दिखाएगी कि उस दिन में, उस सब्ता में, उस महिने मे क्या हुआ है चलो इसको practically देख लेते हैं पहले देखना होगा आपको price के parameters क्या क्या होते हैं कि एक price क्या क्या चीज़े बताएगा ठीक है तो for a given time frame price has following four parameters simple से चीज़े कि प्राइज चार चीज़े बताता है क्या क्या बताता है एक price बताएगा कि वो open कहां पर हुआ सबसे पहली चीज़ अभी हम देखने वाले हैं दूसरी चीज़ बताएगा कि वो उसने high कितना लगया है तीसी चीज़ बताएगा उसने low क्या लगया है और चौती चीज़ बताएगा कि वो close कहां पर हुआ है theoretically समझ में नहीं आ रहा है कोई दिक्तत नहीं यह लीजिए प्रैक्टिकली यहां पर आ गया अब दिखीएगा एक मूटा मूटा तो सब पैरामीटर होते हैं क्या क्या होते हैं open close high और low सिर्फ यह 4 ही पैरामीटर होते हैं चाहे वो green वाला प्रैस हो या फिर red वाला प्रैस हो इससे कोई फरक नहीं पड़ता किसी भी प्रैस के 4 पैरामीटर हो सकते हैं कभी-कभी इस वीडियो को देख रहे हैं और उस दिन stock market खुला और उस दिन के आपने दिन की candle को देखा कि यार पूरे दिन में stock market ने क्या किया और आपके सामने ये वाली जो candle है ये वाली candle आपको देखे अब आपको यदि नहीं पता आप नए हैं तो आप दिमाग लगाएंगे कि यार इसके अंतर हुआ क्या है तो इसको समझने के लिए बड़ी ही आसानी से इसको समझते हैं कि आपको सिर्फ देखने से पता चल जाएगा कि चुछ चार चीज़े हमने कही थी वो चार चीज़े यहां से है पहली ओपन देखे यहां पे उस दिन प्राइस ओपन हुआ था ठीक है यह हो गया दूसरा यहां पर प्राइस क्या हुआ था क्लोज हुआ था यह हो गया तीसरा यहां पर क्या हुआ था प्राइस ने हाई लगाया था लेकिन यहां पर कोई आ गया होगा सेल करने के लिए तो बापस नीचे क्या है और यहां पर देखिएगा यहां पर क्या हुआ है price ने अपना उस दिन का low लगाया है अभी हमने क्या सीखा था कि किसी भी price के चार parameter हो सकते हैं कौन कौन से parameter है देखिए हमने अभी यहाँ पर आपको बता दिया पहला क्या है open मतलब उस दिन जिस दिन भी आप ये video देख रहे हैं यह दि शेयर का मारा होगा यहान का मारा होगा और उसने closing कहा की दी यहां की दी तो किसी भी price के चार parameter होते हैं अब यदि वो candle green दिख रहे हैं इसको क्या बいた है है ना और यदि वो candle green है और उसमें ऐसा दिख रहा है तो इस प्रकार से हो अब यदि उसी दिन में रैड केंडल बनी हूँ इस पिकार की एक रैड केंडल बनी हूँ तो फिर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा देखिए बिलकुल लॉजिकल है मतलब कोई अलग चीज नहीं है तब क्या होगा ओपन यहां पर होगा मतलब पहला नमबर यहां पर होगा पर क्लोज हो जाती है हाई यहां का लगाती है लो यहां का लगाती है बहुत ही सिम्पल सी बात है आगे और डिटेल में पढ़ेंगे लेकिन अभी इतनी बात समझने की जुरत है और रैड में क्या होता है ओपन यहां पर होगी ना मतलब लॉजिक है ना यार कि कोई चीज होगी तो यहां चालू होगी यहीं बंद होगी तभी तो ग्रीन बनी है मतलब प्राइज उपर गया है सिम्पल सी लेंग्वेज में समझा रहा हूँ और यदि कोई चीज रैड बनी है मतलब प्राइज कहां गया होगा नीचे गया होगा और नीचे गया होगा तो क्या होग तो आपको ये वाला जो candle stick pattern है ये चार जो parameter है जीवन भर याद रखना पड़ेगा ये आपको stock market में आना है तो कभी candle कैसे बनेगी कभी कैसे बनेगी कैसे बनेगी लेकिन ये चार parameter ही होते हैं इनको ये याद रख लिया तो सारा काम खतम चलो अभी अगली चीज़ देखते है कि time frames क्या होते हैं आपको सायद वो price तो समझने आ गया होगा लेकिन हर एक time frame की अपनी candle बनेगी जो आज candle देखे न आपने वो हर एक time frame की अपनी candle बन सकती है जैसे month में जाओगे चार्ट को देखने तो पूरे महीने की एक candle बनेगी वो क्या दिखाएगी कि भाईया पूर देखने जाओगे तो डेली का आरली दिखाने जाओगे तो आरली का एक मिनेट पांच मिनेट 15 मिनेट 20 मिनेट 10 मिनेट हर time frame की अपनी एक candle बनती है मतलब हर एक time frame में क्या हो रहा है वो आपको candle की मदद से पता चलेगा लेकिन आपको क्या देखना है वो हम आगे आने वाल क्या है यह आपको पता करना है तो देखिए ट्रेंड लाइन क्या होती है प्राइस की दिशा दिखाने के लिए एक ऊचे या निशले स्थर पर खीची गई एक line या रेखा जो होती है उसको कहते हैं ट्रेंड लाइन क्या किसी भी time frame में support resistance का एक visual representation होता है मतलब वो दिखती है कैसे दिखते हैं हम दिखाई देते हैं simple सी बात की है ठीक है अचा support line भी पढ़ लेते support और resistance क्या होते सपोर्ट की trend line क्या होती है ट्रेंड के निचले स्थरों को मिलाने वाली एक line होती है उसको support की trend line कहते है resistance की trend line क्या होती है कि train के उचले जो उचतम window होंगे उनको मिला पाने के वाली line होगी उसको resistance की कहेंगे ठीक है और यह स्टॉक मार्केट में क्या दिखाते हैं सपोर्ट रेस्टेंस के line में के बीच में ही चलता है मतलब पूरा का पूरा मार्केट है ना वह सपोर्ट और resistance के बीच में ही चलेगा और उसको ही break होता है या फिर नीची की औ उपर या नीचे की और टूट जाती है उसको बोलते हैं breakout या breakdown है ना वो अक्सर जो train के reversal को दिखाते हैं कि कोई train reverse हो गया है अभी क्या क्या term सिखी एक बार फिर से देख लिजे हमने क्या क्या सिखा है trend line में support और resistance ठीक है मतलब trend line क्या होती है इसके बाद support और resistance क्या होते है और इसके बाद जो breakout होते हैं और breakdown होते हैं वो क्या होते हैं अभी हम practically इसको चार्ट पर देखने वाले हैं तो tension मत लीजेगा अब इस प्रकार से देखिए माल लीजे जो पहली class थी उसमें मैंने आपको सिखाय था कि price का movement कैसे होता है uptrend में downtrend में और sideways में जिसने वो class नही market उपर जाता है अब मैंने बताया था आपको कि market कब नीचे आएगा यह आपको कैसे पता चलेगा तो जब यहां से फॉर्मेशन चेंज कर दे हायर हायर लोग का फॉर्मेशन चेंज कर दे के lower lower high बनाने लगेगा तो market क्या जाएगा अब ट्रेंट से downtrend में आ जाएगा लेक लेकिंशों नए बच्चे, नए लोगें उनको पता ही नहीं है की कैसे होगा तब हम क्या करेंगे एक support की trend line खीचंगे यह support करता है market को को इसको support की trend line कहता है देखिए यहाँ पर support मिला पहले फिर यहाँ पर support मिला यहाँ पर support मिला यहाँ पर support मिला और इन support को लेते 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 मतलब इसको कैसे कह सकते है कि आपके हाथ में एक लकड़ी है उस लकड़ी को टेकते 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 आप कोई पहाड की चोटी जो है उसको चड़ रहे है तो यह देखिए पहली बार कहां टिकी यहां से चले यहां टिक गई ठीक है जब तक ये दो बार इस प्रकार से नीचे ना आ जाए तब तक ये ड्रॉ नहीं हो सकती लाइन इस बात को समझ लीजेगा इसके लिए दो पॉइंट होना बहुत जरूरी है और उसके बाद क्या होगा उसी लाइन पर ये कमाल की चीज़ है मतलब ट्रेंड लाइन कर एक लाइन खीची होती और भविशे में क्या होने वाला है ये आपको पता नहीं होता आपको पता ही नहीं होता मार्केट अभी यहां पर यहां पर आ चुका है और आपको भविशे में नहीं पता है कि क्या होने वाला है लेकिन यदि आपको ट्रेंड लाइन मनाना आता ह सपोर्ट की और रेस्टेंस की तो क्या जादू हो सकता है यह देखिएगा जादू क्या हो सकता है कि इन दोनों को मिला के आपने यह लाइन बनाई थी अब यह आपको पता ही नहीं है कुछ भी एक सेकंड के लिए तो मार्केट देखिए यहां पर आया और करेक्ट यहीं पर यहीं पर टच किया और यहीं से वापस से उपर चला गया है ना जादू किसी ने कुछ नहीं किया यहीं पर आया सपोर्ट लिया वापस उपर चला गया यहीं हम ट्रेड लेंगे कैसे लेंगे वो बाद में सीखेंगे लेकिन पहले ट्रेंड लाइन बनाना सीखना है सपोर् ना मार्किट कहा जा रहा है और उसको बार बार support मिलता जा रहा है और वो अपनी लकडी को टेक टेकर ऊपर बढ़ता जा रहा है लेकिन यहाँ पर भी support मिल रहा देखिए यह भी support है लकडी तो टेक रही है लेकिन ऊपर नहीं जा रहा है एक range में ही फासा हुआ है तो इसको भी हम support की ही line बोलेंगे line है, train line है लेकिन ये किसकी है support की है अब देखिए यहाँ पर और यहाँ पर दो बार market आया और हमने ये line खीज दी यहाँ पर भी वही नियम चलेगा जब तक price दो बार वही पर आकर उपर ना चले जाए तब तक support की line हम नहीं खीज सकते हैं कैसे यह देखिएगा support की line बैसे यहाँ पर तो खीज सकते हैं यहाँ पर trend line को नहीं खीज सकते हैं एक से trend line नहीं बन सकती trend line के लिए कम से कम दो point होना ज़रूरी है तब हम इससे इसको चिपका के आगे बना सकते हैं कैसे बनाएंगे हम सिखाएंगे भी लेकिन support को मान सकते हैं देखिए माली जे market यहाँ से यहाँ पर आया और आपने एक line को जो है यहाँ से खीज दिया अगली बार फिर market यहीं आया इसी line से exactly market उपर चला गया देखिए फिर से जादू हो गया वापस नीचे आया इसी line से market वापस उपर चला गया दो बार तीन बार अभी देखिए अगली बार और फिर लगभग मार्केट उसी के पास आया और वापस यह उपर चला गया तो करीबन इसके लिए दो पॉइंट होना जरूरी है जब दो पॉइंट टेस्ट हो जाते हैं उसके बाद तीसरी बार चौथी बार यह और काम करता है और उसी समय में हम किसी भी स्टॉक में एंडेस में ट्रेड लेंगे यह हम बाद में सिखाएंगे लेकिन बनाते कैजसे हैं यह सीख रहे हैं अब हम कि इसको सपोर्ट की ट्रेंड लाइन कहते हैं तो यह हो गया फ्लैट में और जब उपर की और जाएगा लेकिन resistance में market क्या करेगा आपको एक downtrend दिखाएगा यहाँ पर वैसे हमारी team ने uptrend की ही एक resistance की line बना कर दिखा दी है लेकिन वो mainly काम करेगी downtrend में ठीक है तो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर भी बता देता हूँ और एक downtrend में भी दिखा दूँगा देखे यह कैसे का हम करेंगे ये line Mazels के हमने आवं कुछ नहीं पता हमको कुछ नहीं पता था कि आगे मार्केट में क्या होने वाला है लेकिन हमने क्या देखा कि यहां से नीचे आया वहो। वापस से उपर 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 गया यह मैं पहले से नीचे आ गया एक कमाल है डेंड लाइन का अभी हमने देखिती सपोर्ट के डेंड लाइन और ये देख रहे हैं हम रिजिस्टेंस की टेंड लाइन लेकिन ये आप ट्रेंड में बनाई है इसकी डाउं टेंड वाले भी होगी कैसे होगी मैं यहां पर formation बना के दिखा दिता हूँ इस प्रकार से market नीचे आ रहा होगा दो point बनाएगा तो आपको इस point को और इस point को मिला कर एक line इस प्रकार से खिचनी होगी और जब अगली बार market वापस से यहाएगा तो यहीं से गिरेगा जब फिर आएगा तो फिर गिरेगा अभी करीबन करीबन दो बार से तो हम line को मिलाते हैं लेकिन अगली दो बार फिर से वहाँ पर यह काम करता है इसलिए तीसी और चौती बार में हम इसको trade करना नहीं छोड़ेंगे ठीक है इसी प्रकार से देखिए फ्लैट वाली भी होगी यह देखिए फ्लैट वाली resistance की line क्या कमाल की चीज़े देखिए आपने क्या किया लगभग इस point को मिला कर एक line की चीथी market यहां से यहां गया वापस यहां गया देखिए उपर जा ही नहीं पाया यह वापस नीचे आ गया वापस से यहीं गया नीचे आ गया वापस से यहीं गया और नीचे आने की तैयारी कर रहा है इसका मतलब क्या है आपका resistance जो है वो काम कर रहा है कैसे काम कर रहा है कि जब भी market वहाँ पर जाता है गिरता है जब दो बार ऐसा हो जाये तो तीसरी बार ये guarantee तो नहीं कहेंगे लेकिन ये probability होती है कि वहां से market फिर से गिरेगा मतलब आपकी trend line क्या कर रही है काम कर रही है तो आपने दो support की trend line देखी और दो resistance की trend line देखी एक बार फिर से दिखा देता हूँ ये देखिए ये support की trend line है ये market उपर जा रहा है support की trend line है support ले रहा है है और ये भी trend line है flat वाली यहाँ पर market बार वर क्या कर रहा है support ले रहा है तो एक तिर्ची वाली line होती है और एक 3D वाली line होती है ये हो गई एक support की line और resistance की line कैसे होती ह या downtrend में होगी नीचे की और और यहाँ पर देखिएगा यह फ्लैट होगी मतलब ऊपर नहीं जाने देखिए अब मैं आपको एक बार और ईजी करके सिखा देता हूँ दो लाइन के बीच में देखिए यहां पर आकर मार्केट सपोर्ट ले रहा है वो मदद कर रहा है कि भहिया इससे उपर ही जाओ इससको सपोर्ट की लाइं कहते हैं इसको रवे क्यों कहते हैं क्योंकि इस से मार्केट ऊपर नहीं जा पा रहा है इस बात का ध्यान रीजे का जब उपर नहीं जा पा रहा है मतलब ऊपर जो बैठे हैं उसको नीचे धाका रहे हैं तो दो लाइन इस प्रकार की होती है और यह देखे यह वाली लाइन अब आपको exactly यहीं पर करता है जब मार्केट नीचे किरेगा जो औभी नहीं थाट था तो यह क्या हो जाएगा तब resistance तब यह resistance हो झाएगा और यह क्या हो जाएगा तब support उलटा हो जाएगा जब मार्केट ऊपर चड़ेगा तो ये सारे सपोर्ट होंगे क्योंकि market को नीचे आने से रोकेगा इसलिए वो support है और ये सब क्या है resistance है इस बात को याद रखेगा और जब market नीचे आएगा तो ये क्या बन जाएगे फिर सारे support ये क्या बन जाएगे सारे के सारे resistance बन जाएगे, तो यह बड़ा ही simple है, इसका homework आपको करना है, मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले देखिए, अब important note है, सबसे important चीज़ इस chapter की जो है, वो यही है, कि जब भी एक support तूटता है, तो वो resistance बन जाता है, फिर से resistance टूटेगा, तो वो support बन जाएगा, कैसे बनता है, इसको देख लेते हैं, यह देखिएगा, यहाँ पर market देखिए, यहाँ पर उपर ने निकल पा रहा था, यहाँ पर ने निकल पा रहा था, लेकिन हमने क्या कहा, जैसे ही रेजिस्टेंस तूटेगा, तो वो क्या बन जाएगा support, फिर वो वहाँ से नीचे नियान देगा देखे कैसे, यहाँ पर हो गया जादू अब देखिए यह जो भी stock होगा उसने दिया यहाँ पर breakout, यह line देखिए लाइन ये तूte नहीं पा रही थी लेकिन देखिए यह फिर यहां पर टूटी इस यापन टूटी इस में यह लाइन टूट गई ब्रेक आगत हो गया अब ब्रेक आउट के बाद कि मार्केट नीचे तो आया नीचे तो आया देकिन इस वाली लाइन को नहीं तोड़ पाया जब इस वाली लाइन को नहीं तोड़ पाया तो इसका मतलब हम क्या कहेंगे कि मार्केट में क्या ले लिया है सपोर्ट ले लिया है और ये एक शेयरिटी भी होती है कि अब सपोर्ट ले लिया अब तो market उपर जाएगा ही जाएगा ठीक है तो यहां पर market ने क्या ले लिया है support और यह दिखा दिया है कि यह retest कर चुका है अब market उपर ही जाएगा तो यह resistance क्या बन चुका है अब support में बदल चुका है ऐसे ही इसका उल्टा भी लेकिन इस लाल केंडल में देखिए इस लाइन को तोड़ दिया जो बहुत दिनों से या बहुत समय से नहीं तूट रही होगी यह वाली लाइन तूट गई अब तूट गई तो क्या हुआ तूटने के बाद क्या हुआ वह important है यह उपर जाने की कोशिश किया पूरी प्रागत लगा दी लेकिन अभी हम क्या पढ़के कि सपोर्ट जब तूट जाता है तो वह resistance बन जाता है अपने आप में तो यह सपोर्ट जैसे ही टूटा यह रेजिस्टन्स बन गया अब प्राइस इससे उपर नहीं निकल पाया और देखिए वापस से नीचे चला गया तो बहुत हमने सिंपल सी चीज गया आपको समझ में नहीं आया है तो और पहली में न और डेखिए वह पहलीली वाले आपको पैंजी다는 ऑसके वहाँ पर सारे वीडियो, होंबग, सारी नही नहीं चीज़े, सारे नहीं नहीं स्टॉक के बारे में जान करें हम वहाँ पर आपको देते रहेंगे अब देखिए एक बार और बता देता हूँ आपको कैसे आपको होंबग करना है आपको Reliance खोलना है, SDFC खोलना है, SBI खोलना है, कोई साभी Stock खोल लेना है यहाँ पर जाके Day की Candle लगा लेना है, ठीक है, यहाँ पर Day की Candle लगा लेना है हर Candle यह दिन की है, और यह कहां मिलेगा, Trading View, Fires कहीं पर भी आप खोल सकते हैं यह Free of Cost रहता है, मतलब Trading View में जाओ, सीधा Free of Cost रहेगा अब Line क्या से किछना देखो, यह यहाँ से नीचे नीचे दो बिंदू मिल गए इसको यह Draw किया, यह हो गई Resistance की Line, देखो एक बार यहाँ है, एक बार यहाँ है यह वाली LINE से इसको और इसको देखो यहाँ से वापस से Market ऊपर चला गया, यहाँ पर quarter किया, यहाँ से फिर से Market उपर चला गया अभी एक आधी लाइन देखते हैं हम र्यिस्टांस की हैन्ध लिखिए लैन से मार्य यहां से तो mind or लेकिन कई बार मार्क मतलब support और resistance की और यहाँ पर नीची उपर वाला support इस परकार का जो support और resistance होता है यह दोनों के दोनों draw करना है Reliance, SDFC, SBI, Bank of Broda आप जहाँ चाहें उसका chart खोले day में जाए और वहाँ पर यह करके दिखाएं ठीक है इसके बाद हम check करेंगे आपने कैसे किया है यह हम telegram group में जो भी सुविदाएं होंगी वहाँ पर हम check करेंगे आपको हूंबग करना है तो आशा करता हूँ जो भी कुछ मैं पढ़ा रहा हूँ आपको बहुती मज़ा आ रहा होगा और समझ में आ रहा होगा और आपको comment box में बहुत सारा प्यार देना है comment करके बताना है कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है और धीरे धीरे सीखेंगे एकदम से कुछ नहीं कि मुझे ये भी सिखा दो कई बच्चों को मैंने देखा है कि फिबोनाची भी सिखा दो ये भी सिखा दो वो भी सिखा दो सब सिखाएंगे लेकिन basic to advance मतलब शुरुवात से लेके अंति तक सिखाएंगे और इस वीडियो को शेयर करना मत भूलना अगले वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद